दोस्तों नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे Dahlia प्लांट का caring. यदि आप गमले में लगा रखे हैं Dahlia प्लांट को तो किस तरीके से उस प्लांट का केयर किया जाएगा वो चीज़ हम आपको आज यहाँ दिखाएंगे। दोस्तों जो Dahlia प्लांट होता है या सीजन फ्लावर्स का सबसे बड़ा फ्लावर्स होता है और इसको यदि सही तरीके से केयर किया जाए तो इस प्लांट में बहुत ही बड़ा फूल आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्लांट में जो दोनों साइड में जो बड आया है उस बड को निकाल देना बहुत ही ज़रूरी होता है। यदि इस बड को हम छोड़ देते हैं तो यह ब्रांच का रूप ले लेगा और हमारा फूल जो है छोटा हो जाएगा। छोटा छोटा फूल इसके अंदर में, इस ब्रांच के अंदर में यदि एक प्लांट में यदि दस फूल आएगा तो छोटा छोटा फूल आएगा और वही फूल यदि हम ऊपर की तरफ एक ब्रांच में ले रहे हैं तो बहुत ही बड़ा फूल आएगा और बहुत ही अच्छा फूल आएगा। तो दोस्तों इसका जो बड हम निकाल दिए और बड निकालने के बाद में इसमें क्या करना है वो चीज़ हम आपको अभी बोलेंगे। इसके अंदर में क्या करना है, बांस का जो स्टिक है, एक जो Dahlia आपका प्लांट है उस हिसाब से लगभग चार छः इंची थोड़ा सा ऊंचा ही स्टिक लें, क्योंकि यह प्लांट हमारा जो है थोड़ा अभी और बढ़ेगा। इस प्लांट को मिट्टी के अंदर में अच्छा से वहाँ पर उसको बैठा दीजिए। अंदर की तरफ नीचे मिट्टी में जाएगा, लगभग चार पाँच इंची नीचे मिट्टी में जाएगा। और क्या करना है, लगभग तीन जगह इसको कम से कम बांधना होगा, बांधना ज़रूरी रहता है। ये जो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं, या फर्टिलाइज़र हम लिए हैं पोटाश फर्टिलाइज़र है। इसको चाय वाला चम्मच से आधा चम्मच हमको लेना है। गमले के चारों तरफ किनारे किनारे तरफ हमको फर्टिलाइज़र को दे देना है। देने के बाद में क्या करना पड़ता है, इसको एक बांस के स्टिक से हल्का हल्का गुड़ाई करना पड़ता है, क्योंकि जो प्लांट हमारा जब बढ़ने लगता है तो इसका जो जड़ है ऊपर की तरफ आने लगता है। तो ज़्यादा इसको मतलब नीचे तक नहीं जाना है गुड़ाई के लिए, हमको ऊपर की तरफ ही हल्का हल्का गुड़ाई कर देना है। और इसका caring के बाद आप देख सकते हैं इस प्लांट का जो पत्ता है पूरा सही है, पूरा ग्रीन है। तो दोस्तों इस तरीके से यदि आप अपने प्लांट का केयर करते हैं शुरू से तो आपका भी प्लांट इस तरीके से होगा। और इस प्लांट में कभी भी आप वाटर को ओवर वाटरिंग नहीं करें। इसका नियम है सुबह शाम इसको कम से कम हो सके तो इसको धुलाई करें प्लांट का पत्ता को। और ये जो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं छोटे डब्बे में हम जो लिए हैं सरसों का खली है, इसमें हम सौ ग्राम सरसों का खली लिए थे और एक लीटर पानी लिए थे। तीन दिन के लिए हमने इसको छोड़ दिए थे। तीन दिन बाद यह फर्टिलाइज़र हमारा रेडी हो चुका होता है। और इसके बाद जो सामने बड़ा वाला डब्बा में आप देख रहे हैं यह नौ लीटर पानी है इसके अंदर। ये वाला फर्टिलाइज़र एक लीटर हम इसमें मिलाएंगे तो बन जाएगा कितना, दस लीटर। दोस्तों इस फर्टिलाइज़र को देने के बाद में एक बांस का स्टिक लीजिए और उससे अच्छा से इसको मिलाइए। मिलाने के बाद में आपका फर्टिलाइज़र पूरे तरह से रेडी हो जाएगा और अपने आप आप जो देंगे जो भी आपका सीजन फ्लावर्स है उसमें आप लगभग पॉट के हिसाब से देना है। यदि आपका दस बारह इंची का पॉट है तो उसमें आप आधा लीटर दीजिए और आठ इंची का पॉट है तो उसमें आप तीन सौ ग्राम दीजिए।
और दूसरा बात निर्भर करता है कि आपका प्लांट जो है उसका मिट्टी कितना सूखा हुआ है गमले का, तो इसी हिसाब से दीजिए जितना कि वह टान ले। ज़्यादा देने से आपका फर्टिलाइज़र बेकार में नुकसान होगा, तो आप उसी हिसाब से दें जितना कि वह सोख सकता है। और उसके बाद क्या ज़रूरी रहता है दोस्तों, इसको ऊपर से धुलाई करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि जो फर्टिलाइज़र है इसके अंदर पत्ते के अंदर चिपक जाएगा तो वो आपका पत्ता ख़राब हो सकता है। तो इसको धुलाई कर दीजिए, तो उससे आपका प्लांट जो है पूरा ही सही हो जाएगा, परफेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसको फर्टिलाइज़र को हमको 10 दिन के बाद बाद देना है, जो इस तरीके से हम आपको दिखाएँ, 10 दिन बाद बाद आपको फर्टिलाइज़र देना है, तो उससे आपका प्लांट जो है पूरा सही होगा और फूल भी सही आएगा। आप देख सकते हैं हमारा फूल यहाँ आ चुका है और इसका फूल आने का जो समय होता है 70 से 75 दिन डलिया प्लांट का समय होता है। जिस टाइम में आप प्लांट को लगा दिए तो समझिए वो 70-75 दिन के अंदर आपको वह फूल देगा। दोस्तों हमारा फूल अभी स्टार्ट हुआ है, इसके बाद वाला जो फूल आएगा थोड़ा बड़ा करके फूल आएगा, क्योंकि यह प्लांट जो है स्टार्टिंग का फूल है, अभी थोड़ा स्टार्टिंग वाला फूल थोड़ा छोटा आता है। दोस्तों यदि आपके प्लांट में इस तरीके का यदि पत्ता यदि ऊपर की तरफ मुड़ा मुड़ा नज़र आ रहा है या कोई भी तरफ में यदि पत्ता में ऐसे रोग दिखाई दे रहा है तो उसको ठीक करने का हम आपको तरीका बता रहे हैं। इसके लिए इंसेक्टिसाइड मेडिसिन लगेगा और इंसेक्टिसाइड मेडिसिन कौन सा मेडिसिन लगेगा आपको हम बोल रहे हैं अभी। आपके पास यदि कोई भी कंपनी का इंसेक्टिसाइड है तो आप उसको दे सकते हैं। हम जो आपको दिखा रहे हैं यह कंपनी है टाटा कंपनी का टैफगोर मेडिसिन, और इसके जगह पर यदि आपके पास रोगर है तो रोगर भी अच्छा ही काम करता है। इसका मात्रा जो है, मात्रा आपको बोल दें मात्रा कितना देने होगा। ये वाला जो डब्बा आप देख रहे हैं 2 लीटर का डब्बा है और 1 लीटर के हिसाब से 2 ग्राम देने रहता है। आपका यदि डब्बा 1 लीटर का है तो उसमें आप 2 ग्राम ही दीजिए। ये मेरा डब्बा 2 लीटर का है तो इसमें हम 4 ग्राम देंगे और 4 ग्राम देने के बाद में हम इसको अच्छा से मिलाएंगे और मिलाने के बाद में हम अपने प्लांट्स के ऊपर स्प्रे कर देंगे। दोस्तों ये जो मेडिसिन है थोड़ा विषैला होता है, इसको बच्चों से पहुंच से बच्चों के पहुंच से दूर रखिए, या आप यदि छिड़काव कर रहे हैं तो अपने नाक मुंह के ऊपर मास्क ज़रूर रखें, ज़रूरी होता है। और ये जो बीमारी है पूरा ही ठीक हो जाएगा। इसको हमको 4 दिन के बाद बाद छिड़काव कर देना है। बीमारी यदि लग गया तो 4 दिन बाद बाद छिड़काव कर देंगे, 2 बार छिड़काव करेंगे ठीक हो जाएगा, और नहीं तो 15 दिन बाद बाद ऐसे भी छिड़काव करेंगे तो यह बीमारी आएगा ही नहीं। तो दोस्तों आप हमको उम्मीद है इस तरीके से यदि आप छिड़काव करते हैं तो आपका प्लांट में यदि कुछ ऐसा बीमारी है तो वह हट जाएगा, सही हो जाएगा आपका, आपका प्लांट। और इस प्लांट्स को कभी भी ओवर वाटरिंग नहीं करें, ज़्यादा पानी नहीं देने का रहता है इस प्लांट्स को। हो सके तो इसको डेली डेली इस प्लांट को पत्ता को धुलाई करें। पत्ता का धुलाई करना बहुत ही ज़रूरी होता है और इसका सूरज का रोशनी है कम से कम 7-8 घंटा ज़रूरी होता है। यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछें।